हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं brand new KTM Duke 125 के बारे में। जी दोस्तों, इस वीडियो में duke 125 का डिटेल आपको रिव्यू देने वाला हूँ। I hope दोस्तों ये जो वीडियो है आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग प्लस इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन में आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सके। चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में, आपको ये क्या प्राइस देखने को मिलती है। दोस्तों आपको बता दूं KTM की जो duke 125 है इसका प्राइस वेरी करता है आपके स्टेट एंड सिटी के हिसाब से। देखिए ये बाइक आपको एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलती है लगभग one lakh seventy eight thousand, एक लाख अठहत्तर हज़ार रुपये के आसपास की आपको ये एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलती है। बात कर लें इस बाइक के प्राइस के बारे में तो आपको बता दूं ये बाइक आपको ऑन रोड प्राइस आती है लगभग two lakh ten thousand rupees, दो लाख दस हज़ार रुपये के आसपास की आपको ये बाइक ऑन रोड प्राइस देखने को मिलती है। बाकी दोस्तों आप लोगों को सिटी एंड स्टेट में इसका क्या प्राइस अगर आपको पता हो तो प्लीज़ यार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी duke 125 है एक बहुत अच्छी बाइक, 125 सेगमेंट में सबसे ज़्यादा एडवांस लेवल की बाइक है ये। 125 बाइक में कोई भी बाइक इतनी ज़्यादा एडवांस नहीं है जितनी कि अपनी KTM Duke 125 है। चलिए अब आ जाते हैं दोस्तों इस बाइक के रिव्यू में। सबसे पहले अब इसका लुक एंड डिज़ाइन तो देख ही लिए दोस्तों, बहुत ही प्रीमियम और बहुत अच्छा लुक आपको इसका देखने को मिलता है। And sorry for my camera angle, तो कैमरा एंगल उतना अच्छा नहीं है I know, तो मैं इस चीज़ों को अपनी थोड़ी और ज़्यादा इंप्रूवमेंट लाने की कोशिश करूँगा। देख पा रहे हैं दोस्तों जो कलर है वो वाइट कलर है duke 125 का, जो कि बहुत अच्छा लगता है। सबसे पहले रिव्यू में फ्रंट में आते हैं। फ्रंट में जैसे ही मैं की ऑन करूँगा सबसे पहले आप देख पा रहे हैं बाइक में आपको एलईडी जो डीआरएल लाइट है वो आपको बाइक में देखने को मिलती है, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। मेन लाइट में दोस्तों इस बाइक में आपको ना नॉर्मल हेलोजन लाइट देखने को मिलता है। तो एक माइनस पॉइंट मुझे इस बाइक में देखने को मिल रहा है कि भाई इस बाइक में कंपनी ने एलईडी अभी तक नहीं दिया है, और I think मेरे हिसाब से दोस्तों कंपनी को इस बाइक में अब एलईडी दे देना चाहिए, इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट लगता है। हाँ, टर्न सिग्नल लाइट जरूर आपको यहाँ पे एलईडी देखने को मिल जाएगा। प्लस यहाँ पे देख पा रहे हैं फ्रंट में आपको बाइक में 43 mm की यूएसडी यानी कि अपसाइड डाउन सस्पेंशन मिलेंगे। ठीक, फ्रंट में आपको 180 के आसपास के 110 70 के आसपास के टायर साइज देखने को मिलते हैं। ब्रेकिंग में दोस्तों इस बाइक में आपको स्पेशल फीचर में single channel anti lock braking system आपको बाइक में देखने को मिल जाता है। जो एबीएस है जो कि सिंगल चैनल एबीएस आपको बाइक में देखने को मिलता है। बात करें प्लेट साइज के बारे में तो फ्रंट में आपको बाइक में थ्री हंड्रेड एम एम, तीन सौ एम एम के आसपास की जो प्लेट साइज है वो आपको बाइक में देखने को मिल जाती है। ठीक, अब दोस्तों बात कर लें इस बाइक के इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। दोस्तों आपको तो इंजन टाइप में इस बाइक में आपको 124.7 सीसी का liquid cooled DOHC single cylinder engine है आपको इस बाइक में देखने को मिलता है। बात करें पावर एंड टॉर्क के बारे में, duke 125 मैक्सिमम पावर में 14.5 का पीएस पावर जनरेट करती है, 12 के आसपास का जो न्यूटन मीटर टॉर्क है वो दोस्तों आपको इस बाइक में देखने को मिलता है। यानी कि बाइक में आपको जो पावर एंड टॉर्क है वो भी आपको बहुत अच्छा देखने को मिल जा रहा है। दोस्तों आपको बता दूं इस बाइक में आप लोगों को लिक्विड कूल इंजन मिलता है duke 125 125 बाइक में इकलौती ऐसी बाइक है जिसमें लिक्विड कूल इंजन मिलता है, प्लस इसमें आपको छः गियर भी मिलता है। उसमें भी एक लौती ऐसी बाइक है जिसमें आपको छः गियर देखने को मिलेगा। ठीक, बोर साइज 58 mm है, स्ट्रोक साइज 47.2 mm है। छः गियर के साथ में बाइक में आपको नॉर्मल वेट मल्टीप्लेट क्लच देखने को मिलता है। प्लस दोस्तों बाइक में आपको फ्यूल सिस्टम में एफ देखने को मिलता है, जिसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। सो दोस्तों brand new KTM Duke 125 का कंप्लीट इंजन स्पेसिफिकेशन जैसे आपने देखा कि बाइक में आपको एक बहुत ही बेहतरीन और बहुत अच्छा सा जो इंजन है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है, जो कि इस बाइक की काफ़ी बड़ी प्लस पॉइंट आपको मिल जाएगी। चलिए बात कर ली दोस्तों अब इस बाइक के माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में। duke 125 मिनिमम आपको लगभग 45 टू 50, 45 से 50 के आसपास का माइलेज इजीली आपको ऑफर कर देती है। जीरो टू हंड्रेड में दोस्तों इस बाइक को लगभग 14 सेकंड के आसपास के लगेंगे। इस बाइक की जो टॉप स्पीड है लगभग आपको 120 से 125 किलोमीटर पर आवर के आसपास की जो टॉप स्पीड है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलती है। रियर प्रोफाइल में जो टेल लाइट है दोस्तों आपको एलईडी मिलेगी, मैं आपको एक बार ऑन करके दिखा देता हूँ। रियर में पहले आप देख पा रहे हैं बाइक में आपको जो अंडर बेली एग्जॉस्ट है वो आपको बाइक में मिल जाता है। प्लस रियर में आपको बाइक में सस्पेंशन मोनोशॉक देखने को मिलेंगे, व्हाइट कलर के सस्पेंशन है, काफ़ी सुपर लगते हैं। रियर में आपको 150 60 के आसपास के टायर साइज मिल जाते हैं। प्लस रियर में आपको बाइक में 220 mm के आसपास की जो डिस्क सॉरी 230 mm की डिस्क प्लेट मिलती है। रियर में आपको बाइक में जो टेल लाइट है वो भी आपको एलईडी देखने को मिलेगी। वही दोस्तों रियर में आप देख पा रहे हैं बाइक में आपको स्पीडोमीटर के बारे में बात कर लूँ, पहले ई ट्वेंटी की बैचिंग आप देख लीजिए। ठीक, स्पीडोमीटर की तरफ आप चलते हैं और टैंक डिजाइन इसका साढ़े तेरह लीटर है। स्पीडोमीटर मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। दोस्तों इस बाइक में आपको जो स्पीडोमीटर मिलता है वो आपको फुली डिजिटल मीटर देखने को मिलेगा, जिसमें आपको काफ़ी सारे जो फीचर है वो आपको देखने को मिलेंगे, जैसे स्पीडोमीटर है, टेकोमीटर है, ट्रिप मीटर है, ओडोमीटर भी है, क्लॉक आता है, एबीएस लाइट है, फ्यूल गेज है, सर्विस रिमाइंडर है, लो ऑयल इंडिकेटर है, लो बैटरी इंडिकेटर है, डिस्टेंट एम्प्टी इंडिकेटर है, सर्विस रिमाइंडर है। ये सारे फीचर आपको बाइक में देखने को मिलेंगे। प्लस आप देख पा रहे हैं दोस्तों दो स्विचेस है जिससे आप इसके स्पीडोमीटर को कंट्रोल कर सकते हैं। मतलब फीचर वाइज भी दोस्तों ये बाइक बहुत ज़्यादा अच्छी निकल के आती है। I don't think इसमें कोई भी प्रॉब्लम आने वाली है। और स्विचेस में पास से low beam high beam turn signal है, on engine kill switch plus self assist मिल जाता है। बात करें डिमेंशन कैपेसिटी के बारे में, बाइक की ओवरऑल लेंथ है two double zero two M M की, ओवरऑल विड्थ है एट सेवेंटी थ्री एम एम की, ओवरऑल हाइट है twelve hundred and seventy four M M की, ग्राउंड क्लियरेंस है एक सौ पचपन एम एम का, सीट हेड है आठ सौ बाईस एम एम की, व्हील बेस है तेरह सौ सड़सठ एम एम का, कर्व है वन फिफ्टी नाइन के जी का, फ्यूल टैंक कैपेसिटी साढ़े तीन लीटर के आसपास की देखने को मिलेगी। चलिए दोस्तों brand new KTM Duke one five का स्पेसिफिकेशन रिव्यू। आई होप दोस्तों वीडियो अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव यू ऑल, जय हिंद, वंदे मातरम।